बैया 20th माई को रिलीज होने वाली है कुईन कंगना रनौत की फिल्म धाकड एक्शन के मामले में जस्ट पावाल है और अगर बात की जाए स्टोरी लाइन और सारी चीजों को लेकर कंगना धमाल मचाने वाली इतना तो 101% शूर है अब आप सभी दर्शकों को बताना चाहता ह जो की जुड़ी हुई है धाकर से की आखिरकार कैसे भाई सल्मान खान भी कूद पड़े हैं धाकर के प्रमोशन के लिए इस वाकत है आपका मेरे अपने चानल चैली कसाना में मैं हो आपका यारों का यारों स्टाहल बोच कंगना की हमेशा एक कंप्लेन रहती थी और वो हम भाईजान सल्मान खान ने खुले दिल से क्वीन के लिए औल दे वेरी बेस्ट के लिए नया प्रिलर डाला है और आप लोगों को बता दो दोस्तों जिस पर कंगना रनौत ने भी रियाक्शन दिया है थैंक यू माई दबंग हीरो हाट अफ कोर्ट आइसा सपोर्ट जिसके तहट कंगना रनौत खुशी से फूली नहीं समा रही है और कंगना रनौत जो है यही बात कह रही है कि वही सल्मान सहाब का सपोर्ट मिल गया यान की बवाल हो गया वैसे आपको बता दू तो जिसके उपर सल्मान खान का हाथ आ जाता है वो कोई भी लीगल ट्रबल में नहीं पसता है और यह बात तो हम सबको पता है कि कंगना रनौत लीगल ट्रबल में ज्यादा पस जाती है लेकिन अब जब भाई का इतना बड़ा सपोर्ट आया है तो I am 101% sure कि कंगना रनौत को आप कोई भी छू नहीं सकता specially यह जो बुली गैंग है बॉलीवूट का यह नेपटीजम वाला जो गैंग है यह बिलकुल भी नहीं छू सकता है लेट सी कंगना रनौत ने तो बोल दी है बड़ी बात आपको क्या है क्याना इस बारे में कॉमेंट करके जरूर बताईएगा बने रहें चैनल के साथ देखते रहें आपका फेवरिट चैनल जिसका नाम है टैली खलजाना मुझे इजाज़ा देजे